इनफार्मेशन एण्ड सिस्टम सिक्योरिटी विषय पर आज से एनआईटी रायपुर में सेमिनार का आयोजन किया जा रहा है। इस सेमिनार में देश की प्रसिद्ध आईआईटी, एनआईटी, एनटीपीसी, सीडेक के अलावा माइक्रोसॉफ्ट जैसी नामी कंपनियों ने ऑनलाइन भाग लिया। कार्यक्रम के दौरान डेटा को सुरक्षित रखने पर जोर दिया गया और उस पर गहन चर्चा की जा रही है। प्रदेश के बाहर से आई शोध छात्रा तनुश्री घोष ने बताया कि वह इस प्रतिष्ठित सेमिनार में भाग लेकर अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रही हैं।
And very reputed one in our field. So my supervisor, I am a PhD student. My PhD supervisor, uh, like she told me to attend here, and uh, fortunately I put my paper here and it was accepted, and I'm very happy to be here right now.
राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान में आईटी के विभाग अध्यक्ष संजय कुमार ने दूरदर्शन समाचार से बातचीत में बताया कि ये सेमिनार अपने क्वालिटी रिसर्च वर्क के लिए जाना जाता है।
रिसर्च वर्क के लिए जाना जाता है। इसलिए इसमें आप देखेंगे कि हमने बहुत कम पेपरों को सेलेक्ट किया है। जो हमारी जो टेक्निकल रिव्यूअर कमेटी है, वो बाहर की ही है। सारे पेपर्स जो हैं अलग अलग जगहों से आए हैं, पूरे देश से आए हैं, कुछ पेपर्स बाहर से भी आए हैं। उन सब के बीच में हम लोगों ने सेलेक्ट किया है कुछ पेपर्स और बेसिकली जो है यह सिक्योरिटी पर आधारित कॉन्फ्रेंस है।
आईआईटी बॉम्बे के निदेशक आर के श्याम सुंदर ने बताया कि हमें देश के डेटा को सुरक्षित रखने के लिए देश के ही मॉडल पर रिसर्च करना होगा।
इसमें डेटा रहेगा ना, वो डेटा कलेक्शन के लिए डेटा ही गोल्ड है। डेटा से भी सिक्योर कर सकते हैं, वो स्टडी करेगा कैसा एआई मॉडल सिक्योर हो जाएगा, कौन सा थ्रेट मॉडल हो जाएगा ये थ्रेट में। इसमें हमारा इंडिया का एडजस्ट होगा, यूरोप का मॉडल नहीं इधर एडजस्ट नहीं होगा, यूएस का नहीं एडजस्ट होगा। इधर का डेटा इधर ही हम लर्न करेगा तो हमको मालूम होगा कैसा थ्रेट मॉडल है, कैसा अटैक मॉडल है, कैसा उसको डिफेंड करना है।
सहायक प्राध्यापक सौम्या जैन ने बताया कि सेमिनार में कंप्यूटर साइंस और साइबर क्राइम के क्षेत्र में रिसर्च कर रहे शोध छात्र भाग ले रहे हैं।
यहाँ पे कंप्यूटर साइंस साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में जितने भी लोग कार्यरत हैं, जो भी रिसर्च वर्क चल रहा है, वहाँ वो सभी लोग पार्टिसिपेट किए हुए हैं और ज़्यादातर पीएचडी वाले हैं जो रिसर्च कर रहे हैं। बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी ये ओपन है, मतलब पार्टिसिपेंट्स के तौर पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स एमटेक वाले, बीटेक वाले बच्चे, ये सब लोग आए हुए हैं यहाँ पे, ताकि उनको भी आगे पता चल सके कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जहाँ पे हम रिसर्च कर सकते हैं आगे के लिए।
चार दिवसीय इस सेमिनार का समापन 19 दिसंबर को होगा।